ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? देखिए, अभी दो हफ्ते पहले ही हमने ElonMusk ने Netflix की जो आलोचना की थी उस पर चर्चा की थी। दो वीडियोस मैंने उस पर बनाए हुए हैं और अभी उसके कुछ ही दिनों के बाद में <laughs> Netflix की तरफ से एक उनके मैनेजमेंट के अंदर की एक न्यूज़ निकल कर सामने आई है। Netflix ने अपने Woke Employees को एक नोटिस थमा दिया है, एक प्रकार से धमकी दे दी है, ऐसा हम कह सकते हैं कि भाई अगर आप दूसरों के व्यूज़ को टॉलरेट नहीं कर सकते हैं, अगर आपको दूसरों के व्यूज़ provocative या भड़काने वाले लगते हैं या गलत लगते हैं या जो भी है, आप अगर उनके साथ में एग्री नहीं कर सकते हो, टॉलरेट नहीं कर सकते हो, तो Netflix ये आपके लिए सही जगह नहीं है। आप अपना दूसरा रास्ता ढूंढ सकते हो, आप यहाँ से बाहर निकल सकते हो, ये काम छोड़कर आप जा सकते हो। कुल मिलाकर इस प्रकार की धमकी Netflix ने अपने woke कर्मचारियों को दे दी है। अब देखिए, इसके दो तीन पहलू हैं। एक तो मुझे कुल मिलाकर ये पूरी तरीके से केवल नौटंकी लग रही है। क्यों लग रही है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये स्टेटमेंट ऐसा अचानक से कैसे बाहर आ गया, क्योंकि Netflix के woke Content को लेकर कोई अभी आलोचना शुरू हुई है ऐसी बात तो नहीं है। पिछले तीन चार वर्षों से लगातार Netflix के इस woke Content को लेकर उसकी आलोचना हो रही है। और जो सब्सक्राइबर्स जो Netflix के गिरते जा रहे हैं, करीब 45 बिलियन डॉलर का नुकसान शेयर मार्केट में Netflix को हुआ है। ये ये सारा जो न्यूज़ है वो तो मतलब छः सात महीनों से ही सामने आ रही थी, तो Netflix अचानक से ये कैसे, ये न्यूज़ कैसे निकल कर सामने आ गई कि हमने अपने Woke Employees को ऐसे ऐसे नोटिस थमा दी है, ये ये कह दिया है, जो मतलब केवल एक दिखावे की तरह मुझे कुल मिलाकर ऊपर ऊपर से लग रहा है। अब एक तो ये तो एक कारण है ही कि Netflix को लगातार नुकसान होते जा रहा है। दूसरा, अभी दो हफ्ते पहले ElonMusk ने जो खुलकर Twitter पर Netflix की आलोचना की थी कि भाई आपका जो woke माइंड वायरस है ना, उस कारण से आपका कंटेंट देखा नहीं जा रहा है। तो जब ElonMusk जैसा इतना बड़ा व्यक्ति अगर Netflix की आलोचना कर रहा है, किसी बात को वो खुलकर कह रहा है, तो उस बात को एक वजन मिल जाता है। और ये जो न्यूज़ निकल कर सामने आई है, मैंने पूरा आर्टिकल पढ़ा है, तो मुख्यतः केवल एक कंटेंट को लेकर Netflix की जो Employees है उनमें थोड़ा सा विरोधाभास उन्हें देखने को मिला, और वो वही कंटेंट है जिसका ElonMusk ने अपने उस स्टेटमेंट में उल्लेख किया था। Dave Chappelle जो Dave Chappelle जो स्टैंड अप कॉमेडियन है, उस शो को लेकर जो लिबरल्स है वो, उनका कहना था कि Dave Chappelle ने आ, कथित एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी के विरुद्ध बात कही है, ट्रांसफोबिक स्टेटमेंट उसने दिया है, उसकी कॉमेडी ट्रांसफोबिक है वगैरह वगैरह। और उसको लेकर फिर Netflix के जो Employees है उनमें काफ़ी विवाद वगैरह हुआ था। कुछ दिन पहले Netflix के जो Woke Employees हैं उन्होंने वॉकआउट कर दिया था। <laughs> जैसे देखिए हमारे संसद में कई बार कुछ सांसद वॉकआउट कर जाते हैं, तो वैसे ये Woke Employees ने वॉकआउट कर दिया था कि हम ऐसे कंटेंट को सपोर्ट नहीं करेंगे। मतलब देखा दोस्तों आपने, आज से कुछ वर्ष पहले तक लोग ऐसा सोच भी नहीं सकते थे कि जिस कंपनी में वो काम कर रहे हैं उस कंपनी के अगेंस्ट, मैनेजमेंट के अगेंस्ट वो ऐसा स्टेप ले, इतनी छोटी सी बात को लेकर वो डायरेक्टली वॉकआउट करके निकल जाए। <laughs> पर भाई अभी 21वीं सदी है, कुछ भी हो सकता है। पर आज जब हम ऐसे मॉडर्न प्रॉब्लम्स देख रहे हैं तो उनके लिए मॉडर्न सॉल्यूशंस भी तो चाहिए ना। तो इसके लिए आपको KUKU FM पर book summary the business of twenty first century, इसे आपको ज़रूर सुनना चाहिए। KUKU FM भारत के सबसे बड़े ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म्स में से एक लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है, जिस पर एक हज़ार घंटों से भी ज़्यादा की कंटेंट लाइब्रेरी अवेलेबल है। Motivational, biography, romantic, horror, thriller, crime, drama, comedy, social, cultural, धार्मिक, ऐसे कई सारे अलग अलग जॉनरा में ये कंटेंट उपलब्ध है और वो भी अलग अलग भारतीय भाषाओं में और इंग्लिश में भी अवेलेबल है। और KUKU FM पर आप भारतीय संस्कृति और इतिहास से जुड़ा भी ढेर सारा कंटेंट सुन सकते हैं, जैसे कि रामायण, महाभारत, चाणक्य नीति आदि आदि। और सबसे खुशी की बात यह है कि Kuku FM proudly made in India app है। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में KUKU FM को डाउनलोड करने की लिंक दी हुई है। उस लिंक के थ्रू अगर आप KUKU FM को डाउनलोड करेंगे तो पहले जो ढाई सौ टू फिफ्टी यूज़र्स हैं उन्हें फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा KUKU FM के सब्सक्रिप्शन में। जो तीन सौ निन्यानवे रुपये का सब्सक्रिप्शन है वो आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में ही मिलेगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने जो लिंक दी हुई है KUKU FM को डाउनलोड करने की, उस पर क्लिक करके आप KUKU FM को डाउनलोड ज़रूर करना। अब आते हैं फिर से हम हमारे मूल विषय पर कि Netflix के Employees ने इतनी छोटी सी बात को लेकर वॉकआउट कर दिया था। हालांकि रीड हेस्टिंग्स वगैरह Netflix के जो भी सीईओ वगैरह है उन्होंने मना कर दिया था कि भाई हम इस कंटेंट को नहीं हटाएंगे। पर देखिए ये तो एक कंटेंट हुआ ना केवल Dave Chappelle का, और उसमें भी ElonMusk जैसा एक व्यक्ति उस उसके पीछे खड़ा है। खुलकर ElonMusk सोशल अपने एक इंटरव्यू में सोशल मीडिया पर वो समर्थन कर रहा है Dave Chappelle का कि भाई ये woke लोग आज की ये जो वोकिज्म है वो आज की मॉडर्न सिविलाइजेशन के लिए सबसे बड़ा खतरा बन गए हैं। और Dave Chappelle का भी ElonMusk ने खुलकर समर्थन किया था। तो हो सकता है कि इतना सारा जो बाहर से दबाव होगा उस कारण से फिर Netflix उस कंटेंट को शायद हटा नहीं पाया होगा, क्योंकि Netflix का बाकी का जितना भी कंटेंट अगर हम देखें तो लगभग ज़्यादातर कंटेंट Netflix का तो woke आइडियोलॉजी पर ही आधारित है ना। अगर Netflix इतना ही, जो मैंने ये आर्टिकल पढ़ा है उसमें Netflix ने कहा है, जो ये मेमो नोटिस वगैरह जो भी उन्होंने पब्लिश की है, तो उसमें उन्होंने कहा है कि भाई हम सबके विचारों का सम्मान कर, सम्मान करते हैं, सभी कलाकार आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन का, वो अपनी भावनाओं को कैसे व्यक्त करना चाहते हैं, एक कलाकार या फिल्म मेकर, हम उनके सभी विचारों का, सभी प्रकार के विचारों का सम्मान करते हैं, भले ही हम उनके साथ में एग्री हो या ना हो। हम ये दर्शकों पर छोड़ देते हैं कि दर्शक क्या सोचना चाहते हैं उस कंटेंट के बारे में, वो क्या देखना चाहते हैं। हम अपने पर्सनल व्यूज़ को साइड में रखते हैं, उसको महत्व नहीं देते हैं, वगैरह वगैरह। ये सब जो भी लीपापोती वाली बातें होती है वो Netflix ने वहाँ पर कही है। पर Netflix का कंटेंट अगर हम देखें तो वो देखकर कहीं पर भी नहीं लगता कि वो कोई बहुत डाइवर्सिफाई व्यूज़ रखते हैं या सबके विचारों को सम्मान करते हैं। तो वैसा कोई कंटेंट तो Netflix पर दिख नहीं रहा कि जो woke आइडियोलॉजी से हटके हो या उससे अलग हो। ये एक Dave Chappelle की स्टैंड अप कॉमेडी एक एक्सेप्शन हम उसको कह सकते हैं।
पर Netflix कोई woke आइडियोलॉजी को सपोर्ट नहीं करता है, ऐसा कहीं पर भी हमें नहीं लगता। तो ये एक एक्सेप्शन मुझे केवल लगता है Dave Chappelle का, जिसको लेकर बस अब ElonMusk वगैरह ये काफ़ी आलोचना सोशल मीडिया पर हो गई, लगातार सब्सक्राइबर्स घटते जा रहे हैं। तो ये बस लोगों के सामने दिखावे के लिए Netflix ने ये एक न्यूज़ निकाल कर सामने रख दी है, ऐसा मुझे कल कुल मिलाकर लग रहा है। क्योंकि जिस प्रकार का कंटेंट Netflix का आते जा रहा है आते जा रहा है, वो देखकर लग तो नहीं रहा कि वो अपने आप को कुछ सुधारना चाहते हैं या अपने आप में कुछ बदलाव करना चाहते हैं। तो कंटेंट में तो कोई चेंज नहीं दिख रहा है। किसी एक्सेप्शन को लेकर हम ये नहीं कह सकते कि भाई Netflix सच में सुधर गया है या अभी वो वो कंटेंट को बाजू में रखकर कुछ दूसरे कंटेंट को या दूसरे फिल्म मेकर्स को भी वो आ, आ, मौका दे रहा है, उनको अवसर दे रहा है, ये तो हम हमें कम से कम दिखाई नहीं दे रहा। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो woke माइंड वायरस होता है ना, मैंने कई बार ये बात कही हुई है कि ये जो आज का जो हम जिसे आजकल लिबरलिज्म कहा जाता है, वोकिज्म जो भी है, वो एक ऐसी बीमारी है ना, वो कभी जाती नहीं है। एक बार अगर किसी को हो जाए ना तो एक बार कैंसर ठीक हो सकता है या दुनिया की बड़ी से बड़ी भयानक बीमारी ठीक हो सकती है, पर ये जो वोकिज्म की बीमारी है वो कभी जाती नहीं है। और आज अगर हम देखें, Netflix सबसे बड़ा ओटीटी प्लेटफॉर्म है और आज की जो यंग जनरेशन है उसके दिमाग में ये woke माइंड वायरस डालने में सबसे बड़ा योगदान Netflix का ही है। और अभी जब चारों तरफ से इतनी आलोचना हो रही है तो ये बस लोगों के गुस्से को शांत करने के लिए सामने बस एक दिखावे के रूप में कि भाई हमने हमारे Woke Employees को धमकी दे दी है कि आप अगर एग्री नहीं करते हो तो निकल जाओ यहाँ से, ये बस एक दिखावे के लिए बस ये बात न्यूज़ सामने मीडिया के माध्यम से उछाली गई है, ऐसा लग रहा है। कोई Woke Employees को निकाला ये तो नहीं ना, बस हमने धमकी दे दी ये कहा है। और कौन सा कंटेंट, एक कंटेंट केवल एक्सेप्शनल, एक स्टैंड अप कॉमेडी, बाकी जितने स्टैंड अप कॉमेडियंस वगैरह आप देख लीजिए कैसे कैसे स्टैंड अप कॉमेडियंस को, इवन Netflix इंडिया को आप देख लीजिए कैसे कैसे स्टैंड अप कॉमेडियंस है, कैसे कैसे फिल्म मेकर्स को वो मौका देते जा रहे हैं। इतनी आलोचना Netflix इंडिया की आप देखिए भारत में हो रही है, पर क्या उनके कंटेंट में कोई हम सुधार देख रहे हैं? नहीं, वही वही उन्हीं फिल्म मेकर्स को, उन्हीं फिल्म मेकर्स पर वो पैसा लगाते जा रहे हैं जिस कंटेंट को लेकर लगातार उनकी आलोचना होती जा रही है, पर फिर भी वो वैसा ही कंटेंट बनाते जा रहे हैं, कोई बदलाव नहीं, कोई चेंज नहीं। तो ये बस एक नौटंकी या दिखावा है मेरे अनुसार तो कम से कम। और मैंने जहाँ तक कहा कि आज यूएस ऑडियंस, अमेरिकन ऑडियंस भी बहुत बहुत ज़्यादा परेशान है आज हॉलीवुड के इस वोकिज्म के कारण। इवन ऑस्कर्स को भी आज वहाँ पर कितनी खुलकर आलोचना एकेडमी अवार्ड्स की, ऑस्कर्स की हो रही है। आप यूट्यूब पर बस सर्च करिए, आपको ढेर सारे वीडियोस मिल जाएंगे। हॉलीवुड की अगर हम बात करें तो इस इसी वोक माइंड वायरस के कारण, वोकिज्म के कारण कई सारी बड़ी बड़ी फिल्मों को सैकड़ों करोड़ का नुकसान हुआ है। मैंने घोस्टबस्टर्स का उदाहरण इससे पहले दिया हुआ है, 2016 में आई हुई, उसी कारण से उस फिल्म को सैकड़ों करोड़ का नुकसान हुआ था। उसके बाद भी कई सारी ऐसी फिल्में हैं जिनको खुलकर सोशल मीडिया पर उनकी आलोचना हुई है। मार्वल के फेज फोर की जो फिल्में आई है उनको आप उठाकर देख लीजिए, series Falcon and Winter Soldier के आईएमडीबी पर रिव्यूज़ आप देख लीजिए, या अभी Netflix पर एक फियर स्ट्रीट करके ट्रायोलॉजी आई थी, तीन फिल्में थी, तीन अलग अलग टाइम पीरियड पर आधारित। अब इतने पुराने समय पर आधारित वो हॉरर ट्रायोलॉजी थी, पर उसमें भी सोलह सौ छियासठ के समय पर आधारित जो आखिरी फिल्म थी उसमें भी उन्होंने लेस्बियन घोस्ट और सेक्सुअल लिबरेशन और ये सब बातें उन्होंने डाल दी थी। <laughs> उस फिल्म के आप रिएक्शन अगर देखेंगे ना यूएस ऑडियंस के, आप पेट पकड़कर हंसेंगे कि कितना उन्होंने खुलकर Netflix की आलोचना की थी। मैंने उस पर पूरा अलग से Video बनाया हुआ है, वो Video आप हमारा ज़रूर ज़रूर देखना। मैंने सारे वो यूएस ऑडियंस के रिएक्शन, रिव्यूज़ वगैरह वहाँ पर पढ़कर बताए हुए हैं। तो इस प्रकार से हॉलीवुड के इस वोकिज्म के कारण आज सभी परेशान हैं, सभी। और हम हमारी बात करें तो भाई हमारे यहाँ पर तो कमी नहीं है वोक फिल्म मेकर्स की। बाकी दोस्तों KUKUFM को डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलना। मैंने डाउनलोड की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है और उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको 50% का सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट मिलेगा। क्या आपके इस विषय पर क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये Video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।